आज हम MORPHOLOGY OF FLOWERING PLANTS के चैप्टर से फैमिली LILIACEAE के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस वाले प्लांट्स की लिस्ट को याद करेंगे। इसमें ऑर्नामेंटल्स हैं ट्यूलिप और ग्लोरियोसा, सोर्स ऑफ मेडिसिन वाले हैं एलोए, वेजिटेबल्स हैं एस्पेरेगस, एलियम सीपा, कॉल्चिसिन हमको कॉल्चिकम ऑटमनेल से मिलता है और ये यूज़ होता है डबलिंग ऑफ क्रोमोसोम्स में। बच्चों इसको याद करने के लिए मैंने एक ट्रिक बनाई है, आप इसको ध्यान रखिएगा। ये ट्रिक्स ज़्यादातर जो मैं बना रही हूँ शॉर्ट स्टोरीज़ के फॉर्म में है, इससे आपको बहुत इजीली याद होगा। अब वो ट्रिक इस प्रकार है, एक लड़की जो है वो अपने घर से कोचिन जा रही है, तो उसकी दादी उसको इंस्ट्रक्शंस दे रही है कि क्या-क्या तुमको करना है बेटा। अब देखो, सबसे पहले जो है Glory was going to Cochin. Glory से ग्लोरियोसा याद आएगा, कोचिन से आपको कॉल्चिसिन याद होगा और कोल्चिसिन मिलता है हमको कॉल्चिकम ऑटमनेल से। ग्रैंड मदर का नाम जो है लिली है। Grandmother Lily gave her instructions. Grandmother Lily ने उसको इंस्ट्रक्शन, जैसे दादी लोग मम्मी लोग बताती हैं उस तरह से दादी ने बताया कि बेटा तुमको ये ये करना है। तो लिली से आपको LILIACEAE याद आ जाएगा। अड़ोस पड़ोस देख कर घर लेना, अड़ोस पड़ोस आपको याद दिलाएगा एस्पेरेगस की। फिर दादी कहती है तू लिप पर एलोए लगाना, तू लिप इज टूलिप। अगर तुम इसको इंग्लिश में बेटा पढ़ते हो, ठीक है, तो ये टूलिप बन जाता है। एलोए से एलो याद आएगा। और ऑनियन खाना यानी प्याज खाना, ठीक है ना बच्चों। तो इस प्रकार आपको बहुत इजीली रिकॉल होगा। बस आपको जस्ट एक दिमाग में रखना है कि फैमिली LILIACEAE थी तो इसमें वो लड़की की बात हो रही थी कि वो लड़की कोचिंग जा रही। और फैमिली सोलेनेसी थी तो उसमें क्या बात आ रही थी, उसमें बेला सोलंकी जो है उसकी बात आ रही थी कि जो शोलापुर की डॉन थी। इससे आपको बहुत इजीली रिकॉल होगा। इसी तरह से आपको जो फैमिली फैबेसी तो आपको एकदम से याद आएगा कि अच्छा इसमें वो त्रिफूल वाली बात थी, वो बनिया के सन वाली बात थी। तो जैसे ही आप वो याद करोगे आपको सारे एग्जाम्पल्स बहुत इजीली रिकॉल होंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग बच्चों।